हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Market Support में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं infosys और Wipro लिमिटेड दोनों के ही बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। और दोस्तों जानेंगे कि जिस तरीके से आपको एग्जैक्टली अगर आप देखें तो इन स्टॉक्स में कुछ भी अच्छा तो दिखाई दे नहीं रहा, ये बात तो सच है कि कुछ भी अच्छा आपको दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन अगर मान लेते हैं चलो फिलहाल के समय पर कोई खास अच्छी चीज़ें नहीं भी दिखाई दे रही, तो क्या आने वाले दिनों में आपको इनमें कुछ और अच्छी चीज़ दिखाई दे भी सकती हैं या फिर नहीं, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। क्योंकि क्वार्टर का नतीजा भी आने वाला है, आने वाले कुछ ही दिनों में आप देखेंगे क्वार्टर रिजल्ट भी देखने को मिलेगा, तो उसके हिसाब से आपको चीज़ें जो हैं किस तरीके की देखने को मिल सकती हैं। तो स्टार्ट करते हैं, शुरुआत करेंगे दोस्तों infosys से। infosys अगर आप देखें तो आपको दिखाई दे रहा है infosys लिमिटेड का फ्रंट पेज आपके सामने है। और अगर आप यहाँ देखें तो लगभग एक प्रतिशत की गिरावट आपको पिछले ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिली थी। बीते ट्रेडिंग सेशन में आपको देखने को मिली थी एक परसेंट के आसपास की गिरावट। अगर एग्जैक्टली पिछले कुछ दिनों के हिसाब से देखा जाए तो अगर आप ना एक हफ्ते में हालचाल देखेंगे तो एक हफ्ते में आपको फ्लैट देखने को मिला है, कुछ भी आपको यहाँ अच्छा तो दिखाई नहीं दिया डेफिनेटली। लेकिन अगर हम एक महीना देखें, एक महीने में आपको यहाँ पर तीन सवा तीन परसेंट की, तीन साढ़े तीन परसेंट की एक्चुअली रिटर्न आपको यहाँ पर दिखाई दिए हैं। वहीं अगर हम एक साल देखें तो एक साल में भी गिरावट, तो मतलब आप ये मानिए कोई कंसिस्टेंट रिटर्न इसमें पिछले लगभग लगभग एक डेढ़ साल से तो नहीं आए। डेढ़ साल से को, कोई खास अच्छे रिटर्न इसमें आए नहीं है, ये बात पूरी तरीके से सच है। और जिस तरीके की चीज़ें आपने पिछले एक डेढ़ साल में इसमें देखी है वो कोई इन्वेस्टर पसंद नहीं करेगा उन्हें देखना, ये बात सच दिखाई दे रही है। हाँ, लेकिन अगर आप उससे पहले के रिटर्न देखें, पहले के रिटर्न काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं डेफिनेटली। बीते पाँच साल के रिटर्न ठीक है, बीते पाँच साल के रिटर्न इसलिए ख़राब हुए हैं, अदरवाइज तो और ज़्यादा अच्छे थे, इसलिए ख़राब हुए हैं क्योंकि पिछले कुछ दिनों में लगभग आपको तीस से बत्तीस परसेंट की गिरावट इसमें देखने को मिल गई है। ये चीज़ें हम सबने देखी हैं और जिस तरीके की चीज़ें आपको दिखाई दी हैं पिछले एक डेढ़ साल में, उससे तो डेफिनेटली कोई भी खुश नहीं है। अब बात ये निकल कर आती कि Wipro का क्या, चलो एक बार पहले Wipro का भी हालचाल देख लेते हैं, उसके बाद हम एक साथ दोनों चीज़ों डिस्कस करेंगे। तो देखो Wipro अगर आप देखें तो लगभग आपको तीन सौ पचानवे के आसपास इसकी प्राइस पिछले ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिली है। गिरावट यहाँ हल्की फुल्की थी, एक महीने में यहाँ फ्लैट रहा है, एक साल में तीन साढ़े तीन परसेंट की गिरावट और पाँच साल में रिटर्न infosys से थोड़े से कम ही है। अब आप यहाँ देखो, यहाँ अगर आप देखोगे Wipro में क्या रहा है तो यहाँ अगर आप ऊपरी स्तर से देखोगे तो यहाँ गिरावट जो है वो काफ़ी ज़्यादा नज़र आई है, लगभग लगभग चवालीस प्रतिशत की। और दोस्तों अगर चवालीस परसेंट की गिरावट देखने को मिली है तो ये डेफिनेटली बहुत ज़्यादा है। इस तरीके की गिरावट की उम्मीद किसी को नहीं थी और जब इस तरीके की गिरावट देखने को मिल ही गई है तो लोगों को मतलब परेशान तो डेफिनेटली हैं ही, क्योंकि कोई नहीं चाहता इस तरीके की गिरावट वगैरह अपने शेयर्स में देखें। अब बात निकल कर आती है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, तो उसका रीज़न एक तो है कंप्लीट आईटी. अगर आप पूरा आईटी देखेंगे, पूरा पूरा आईटी देखेंगे तो आपको इस तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिली है ज़्यादातर। हाँ, कुछ गिने चुने शेयर्स हैं जिनमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं दिखाई दी, लेकिन अगर आप देखोगे तो जैसे के पी I T है, है ना, के पी I T में कोई गिरावट नहीं आई। एक तो अगर आप ये देखो के पी I T का साइज बहुत छोटा है इनसे, इन कंपनीज़ के अकॉर्डिंग के पी I T का जो साइज है वो बहुत ज़्यादा छोटा है, तो उसमें ऐसी कोई दिक्कत भी नज़र आई नहीं आई एक्चुअली। तो ऐसा नहीं है कि हर एक मूवी में हर मतलब तो ऐसा नहीं है कि हर एक शेयर में ये सब देखने को मिलेगा ही मिलेगा। अब Wipro के केस में अगर आप देखो तो ना यहाँ पर आपको सीधा सीधा मालूम पड़ेगा रेवेन्यू तो बढ़ रहा था लेकिन प्रॉफिट 2022 के कंपैरिजन 2023 में आपको घटता हुआ नजर आया, और घटा भी क्या ठीक ठाक ठीक ठाक आपको प्रॉफिट जो है वो घटता हुआ दिखाई दिया। जब इस तरीके की प्रॉब्लम रिजल्ट में आएंगी तो डेफिनेटली प्रॉब्लम आ ही सकती है शेयर की प्राइस में भी। और वहीं अगर हम क्वार्टरली व्यू पॉइंट देखें तो देखो आ, मार्च और दिसंबर मार्च वाले में ना रेवेन्यू और ईबीटा घटा था। जब रेवेन्यू ईबीटा घटेगा तो डेफिनेटली दिक्कत है। उससे पहले भी आपको यहाँ पर जो देखने को मिले वो लाल ही दिखाई दे रहे हैं, तो ये प्रॉब्लम तो आपको देखने को मिली ही है। Infosys के केस में अगर हम देखें तो Infosys के केस में इसके नतीजे जो हैं वो किस तरीके के रहे हैं वो देखें। हालांकि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर यहाँ इतनी प्रॉब्लम आपको दिखाई नहीं दे रही, लेकिन अगर हम यहाँ क्वार्टरली बेसिस देखें तो दिसंबर और मार्च का जो क्वार्टर है वो बहुत ज़्यादा ख़राब परफॉर्मेंस दिखाई दिया, बहुत ज़्यादा ख़राब। इतनी डेफिनेटली उम्मीद किसी को नहीं थी, इतने ख़राब की तो उम्मीद किसी को नहीं थी। लोगों को ये लग रहा था कि चलो जैसे टी सी एस के भी नंबर अच्छे नहीं आए थे और भी कंपनीज़ के नंबर अच्छे नहीं आ रहे थे, तो इसके नंबर अगर आपने देखे तो उतने अच्छे आए नहीं, और इसके तो एग्जैक्टली बहुत ज़्यादा ख़राब आए। तो जब इतने नंबर्स ख़राब आए तो हुआ क्या, सीधी एक दस परसेंट की गिरावट एक ही झटके में हो गई। अब तब से अभी तक देखें तो Infosys निकल नहीं पाया उस ट्रैप में से अगर देखा जाए तो। देखो आपके सामने मैंने यहाँ पर दिखा रहा हूँ, ये है वो सिनारियो। यहाँ से निकला तो नहीं, हालांकि ऊपर आया अपने निचले स्तर से। अगर आप देखोगे Infosys को तो यहाँ पर किसी ने ख़रीदा होगा तो आठ दस परसेंट ऊपर आया है, लेकिन कोई सिग्निफिकेंट चेंजेस नहीं आए, कोई सिग्निफिकेंट चेंजेस नहीं आए, ये बात पूरी तरीके से सच है। अब लोगों को उम्मीद है कि हाँ अब चीज़ें सही हो सकती हैं, क्योंकि ना दो कुछ रीज़न है। एक तो डील्स जो पिछले क्वार्टर में पिछले क्वार्टर में कोई ख़ास डील हुई नहीं थी, लेकिन अब वो डील्स थोड़ी-थोड़ी करके होती हुई दिखाई दे रही हैं। अब उम्मीद नज़र आ रही है कि जिस तरीके की डील्स वगैरह हो रही हैं तो पॉसिबिलिटीज़ हैं कि आने वाले दिनों में आपको तेज़ी दिखाई दे सकती है। एक तो चलो डील्स की बात अगर से भी अगर हम आगे बढ़ जाएं तब भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि डील्स तो, तो ठीक है, लेकिन जितनी की भी नेगेटिव चीज़ें थी, जितनी भी नेगेटिव चीज़ें हैं वो सब प्राइज्ड इन हो गई हैं। सबसे बड़ी बात तो ये है कि जितनी भी नेगेटिव चीज़ें हैं वो सब प्राइज्ड इन हो गई। अब बस इंतज़ार किसका है, क्यू वन का। क्यू वन की जो नंबर्स आएंगे उनमें ना थोड़ी भी पॉजिटिविटी नज़र आ गई। अब आ, लोग इसका इंतज़ार नहीं कर रहे कि कोई बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ें हो जाए, नहीं, अब लोग इसका इंतज़ार कर रहे हैं कि थोड़ी भी कोई भी चीज़ें अगर अच्छी हो गई तो अगर हल्की फुल्की अच्छी चीज़ों के चलते भी जो Infosys है उसमें एक बड़ी तेज़ी की तरफ आप जाते हुए दिखाई दे सकते हैं। स्पेशली Infosys में ही उम्मीद ज़्यादा है। साथ में अगर आप जेफरीज देखें और भी जो बड़े-बड़े, आ, आ, अगर आप आज, आज के समय पर बड़े-बड़े ब्रोकरेज फर्म देखेंगे, जो ग्लोबल ब्रोकरेज फर्म जितने भी हैं, उन सब का यही कहना है कि आने वाले समय में जो अगर आप लार्ज कैप आईटी की तरफ देखते हो तो उसमें सिर्फ और सिर्फ Infosys ही ऐसा है जो आपको कुछ अच्छा दिखा सकता है, और किसी से फ़िलहाल कोई खास उम्मीद है नहीं। टीसीएस और Infosys जो दिग्गज हैं, टीसीएस और Infosys से ही थोड़ी बहुत उम्मीद ज़्यादा है, बाकियों से तो कोई खास अभी लोग उम्मीद नहीं करके चल रहे। मुझे भी ऐसा ही लगता है कि आने वाले समय में Infosys में चीज़ें सही हो सकती हैं। अब एग्जैक्टली कितना सुधार होगा कितना नहीं होगा ये तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन बस एक ही बात है, अगर इस बार सब कुछ नॉर्मल रहा, मैं अच्छे की बात नहीं कर रहा हूँ, सब कुछ बस नॉर्मल रहा, तब भी आपको यहाँ पर चीज़ें सही दिखाई दे सकती हैं। क्योंकि अगर Infosys को देखोगे तो अंडर वैल्यू, अंडर वैल्यूड आपको ये काउंटर होता हुआ दिखाई दे रहा है अपने पीएस के कंपैरिजन में। Wipro तो अगर बहुत अंडर वैल्यूड हो गया, लेकिन Infosys भी अच्छा खासा अंडर वैल्यूएशन में दिखाई दे रहा है, जबकि mid cap small, small cap काफ़ी ज़्यादा हाई फाई वैल्यूएशन पर दिखाई दे रहे हैं। तो ठीक है दोस्तों, ये कंप्लीट बात हो गई Infosys और Wipro के बारे में। उम्मीद है आपको सब कुछ अच्छे से समझ में भी आ गया होगा। अब मैं इस वीडियो को यहीं खत्म करूंगा। जाने से पहले बस एक बार बोलना चाहूँगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you.